आपने कभी किसी दर्शक को डिरेक्टर के इस तरह से पैर छूते देखा है? क्या आपने कभी किसी दर्शक को इस तरह से एक्टर से लिपट कर फूट फूट कर रोते हुए देखा है? इन आसों को देख कर किस का दिल नहीं फट गया होगा? ये 32 साल पुराना वो दर्द है जिसका जकम आस तक हरा है ये महिला दे कश्मीर फाइल्स देखकर अपने आसों को नहीं रोप पाई फिल्म देखकर उसे अपना वो कश्मीर याद आ गया जहां से उसे 19 जन्वरी 1990 को घसीट कर बाहर निकाल दिया गया था लेकिन ये महिला अकेली ऐसी नहीं है जिसे यूं कश्मीर की वादियों से घसीट दिया गया हो ऐसे 4 लाक और कश्मीरी पंडित हैं जो आज भी अपने दिलों में दर्द दबाई पैठे हैं सरकार के पास इसका आकला तक नहीं है कि कितने कश्मीरी पंडितों की बेरहमी से हत्या करती गई कितनी महिलाओं का सरयाम बलतकार कर दिया गया, कितने बच्चों को अनात कर दिया गया, कितनी माओं को विदभख कर दिया गया सिनेमा घरों में कश्मीर फाइल्स देखने के बाद जो फूट फूट कर रोते हुए दर्शकों की तस्वीरें सामने आ रही है वो ये बताने को काफी है कि इस फिल्म में उनकी सची कहानी को दिखाय गया है। हैरानी होती है उस बॉलिवुट पर जो कहता फिरता है कि फिल्में समाज का आइना होती हैं। अगर आइना होती हैं तो कश्मीरी पंडितों की सच्चाई को लोगों तक पहुचाने में 32 साल क्यों लग गए। विवेक रंजन अगनोत्री की इस फिल्म से बॉलिवुट जला बैठा है। कोई भी एक्टर इस फिल्म पर एक शब्द बोलने को राजी नहीं है। आज ये फिल्म रिलीज हो रही है और ये वो कहानी है जो हर हिंदुस्तानी को पता होनी चाहिए।